यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ कबीर दास जी के दोहे। ठीक है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट दोहा है और ये गुरु की महिमा का वर्णन किया गया है इस दोहे में, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही अच्छा दोहा है, जो कि समझ लीजिए हमारे भारतवर्ष में ये गुरुओं की महिमा का वर्णन किया है। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखिए क्या कहते हैं। और ये साखी में लिखा गया, किसमें लिखा गया दोस्तों? साखी में लिखा गया। ठीक है, आइए देखिए क्या कह रहे हैं गोविंद कबीरदास जी। गुरु गोविंद, गुरु मतलब होता है सर जानते हैं आप लोग, मतलब टीचर, और गोविंद का मतलब यहाँ पे ईश्वर है, मतलब भगवान है। गुरु गोविंद दोऊ खड़े काके लागू पाए, मतलब किसका पैर लागू, किसका पैर छूं, बलिहारी गुरु आपनो जिन गोविंद दियो बताए। ठीक है दोस्तों, इसका भावार्थ बहुत ही सीधा और साफ है, स्पष्ट रूप से आप इसका भावार्थ समझ सकते हैं। इसका भावार्थ का मतलब होता है कि कबीर दास जी ने इस दोहे में गुरु की महिमा का वर्णन किया है दोस्तों। किसका वर्णन किया है? गुरु के महिमा का किया है। ठीक दोस्तों, वे कहते हैं कि जीवन में कभी भी ऐसी परिस्थिति आ जाए, ध्यान दीजिएगा, जीवन में कभी ऐसी परिस्थिति आ जाए जब हमें गुरु मतलब गुरु और गोविंद ईश्वर एक साथ खड़े मिले, तब हमें पहले किन्हें प्रणाम करना चाहिए। प्रश्न ये उठता है कि हमको अगर गुरु और ईश्वर दोनों मिल जाए एक साथ, तो हमें पहले किन्हें प्रणाम करना चाहिए? तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए? गुरु को प्रणाम करना चाहिए दोस्तों। ठीक है, गुरु को प्रणाम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए गुरु को प्रणाम? क्योंकि आप देख सकते हैं कि गोविंद, गोविंद मतलब होता है ईश्वर, एक साथ खड़े हुए तो हम किन्हें प्रणाम करें? गुरु ने ही गोविंद पे हमारा परिचय कराया, गुरु ने ही हमें ईश्वर का परिचय कराया है और उनके, उनको, उनके पास पहुंचने का सद्बुद्धि का माध्यम ही हमारे पास कौन है? गुरु हैं। इसीलिए गुरु का स्थान गोविंद से भी ऊंचा कबीरदास जी ने बताया। ठीक दोस्तों, क्योंकि गुरु ही गोविंद तक मतलब भगवान तक, ईश्वर तक पहुँचने का मार्गदर्शन और रास्ता बताते हैं और उसका शिक्षा प्रदान करते हैं। इसीलिए इस दोहे में गुरु ने महिमा, अरे कबीरदास जी ने गुरु की महिमा का वर्णन करते हुए गुरु का स्थान गोविंद से भी ऊंचा बताया है। आशा करता हूँ दोस्तों ये दोहा और इसका भावार्थ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये, ये दोहे का अर्थ सबको आना चाहिए, इसका भावार्थ सबको समझ में आ गया होगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें दोस्तों। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा और कबीरदास जी ने गुरु की महिमा का और गुरु का स्थान गोविंद से ऊपर ऊंचा बताया है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आस पड़ोस सबसे सब्सक्राइब कराइएगा दोस्तों। बहुत बहुत इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद रहेगा और तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.